जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 सितंबर और 26 सितंबर 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के योग बनेंगे और उन योगों का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र के बारे में। फिर वो आपकी शिक्षा हो, कार्यक्षेत्र हो, नौकरी हो, दुकान हो, प्रेम जीवन, स्वास्थ्य है, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं। 25 सितंबर का दिन, ये शनिवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि और भरणी नक्षत्र रहेगा। अभी श्राद्ध चल रहे हैं तो ये चतुर्थी तिथि है। जो लोग चतुर्थी, जिनका पितृपक्ष या जिनका श्राद्ध करने का इस दिन होता है, वो इस दिन ज़रूर अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध करें। हर्षण नाम का योग रहेगा। चंद्रमा मेष राशि में है, सूर्य कन्या राशि उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक। 26 सितंबर का दिन, तो ये रविवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है। कृतिका नक्षत्र है, वज्र नाम का योग बनेगा और साथ में रवि योग भी बनेगा। चंद्रमा की स्थिति इस दिन वृषभ राशि में होगी, सूर्य कन्या राशि उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में और अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा दो भावों में होंगे, 25 को मेष राशि में, 26 को वृषभ राशि में। और इसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें भी परिवर्तन देखने को मिलेंगे। तो आपके सप्तम भाव में 25 सितंबर को चंद्रमा की स्थिति है, तो यहाँ सप्तम भाव में चंद्रमा किस तरह के प्रभाव देंगे, तो इस दिन, ये जो दिन होगा ये आप अपने दिन की शुरुआत बड़े अच्छे तरीके से करेंगे। योग, मेडिटेशन, इन चीज़ों से आपके दिन की शुरुआत होगी जो आपको अच्छा महसूस कराने के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। जब आप ऐसी शुरुआत करते हैं तो आपका दिन बड़ा एनर्जेटिक रहता है। तो इसलिए अपनी दिनचर्या में इन चीज़ों को शामिल कर सकते हैं, नियमित रखने की कोशिश करें। दिन की शुरुआत अच्छी होगी, लेकिन शाम का वक्त कुछ धन खर्चे का योग है। आपके लिए कोई बड़ा खर्चा इस दिन हो सकता है जो आपके लिए थोड़ी सी परेशानी का सबब बन सकता है।
माता पिता की सेहत की चिंता रह सकती है। अगर उनको पहले से कुछ प्रॉब्लम चल रही थी तो उनकी सेहत का आप ज़रूर ध्यान रखें। लेकिन कुछ मामलों में बड़ा अच्छा समय रहेगा। प्रेम संबंध बहुत अच्छे हैं। इस दिन हर तरफ आपको प्रेम ही प्रेम दिखाई देगा और वैवाहिक जीवन ये भी आपका बेहद अच्छा है। कुशलता पूर्वक आप अपनी बातों को दूसरों के सामने रख सकते हैं। बातचीत में आज आपको बड़ी कुशलता हासिल होगी, जिससे आप अपने पक्ष को भी मजबूत कर सकते हैं। वाणी आज आपकी बड़ी अच्छी रहेगी। और देखिए, सप्तम भाव में चंद्रमा की स्थिति है। सप्तम भाव जो होता है ये साझेदारी का होता है। साझेदारी चाहे आपके दाम्पत्य जीवन में हो, चाहे आपके कार्यक्षेत्र में हो, पार्टनरशिप हो आपकी, तो ये पार्टनरशिप के मामले में दिन बहुत अच्छा है। जो पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं, पार्टनरशिप में किसी भी तरह का कार्य आप करते हैं, तो उनके लिए ये दिन काफ़ी अनुकूल रहेगा। आज किसी दोस्त, करीबी रिश्तेदार के पास आप जा सकते हैं और उनको थोड़ी मजबूती आप दे सकते हैं। मजबूती ज़रूरी नहीं पैसे दे से दी जाए, कुछ बातों से भी दी जा सकती है। तो उनके लिए आप काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग मैन बनकर, वुमेन बनकर आप आज जा सकते हैं। तो उसके लिए आप उनका वो आपका तहे दिल से शुक्रिया ज़रूर करेंगे। स्टूडेंट्स की अगर बात की जाए तो स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज किसी खास काम को लेकर काफ़ी उत्साही आप हो सकते हैं। कुछ नए अनुभव देखने को भी मिलेंगे। जो भविष्य, कुछ ऐसे लोगों से आज आपकी मुलाकात होने के योग हैं जो भविष्य में आपके करियर को बढ़ाने का काम करेंगे। बिजनेस में कई बड़े सौदे हो सकते हैं, चाहे आप कोई छोटा बिजनेस करते हैं, चाहे आप कोई बड़ा बिजनेस करते हैं, लेकिन सौदे होने का बहुत अच्छा आज योग है। और जो पार्टनरशिप में जो आप काम करते हैं उनके लिए आज अच्छे डील, अच्छे सौदे होने के योग अच्छा है। तो अपनी कोशिशें जारी रखें, बिल्कुल भी पीछे ना हटें। इस मामले में आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। और अपनी जो बातें हैं वो आप दूसरों को बड़ी आसानी से समझा पाएंगे। जो काम आप काफ़ी दिनों से करने की सोच रहे थे, आज आप वो काम भी कर सकते हैं। और धार्मिक कार्यों में भी आपकी रुचि बढ़ेगी, धर्म कर्म के प्रति आपकी रुचि रहेगी। आ, कुछ लोगों के लिए आज का दिन पहली ही मुलाकात में किसी से प्रेम का इजहार करने का भी हो सकता है। और आपके मन में कुछ काफ़ी दिनों से चल रहा था और आज आप ये बातें उनके सामने प्रकट कर सकते हैं, तो आपकी बातों को ज़रूर सराहना मिलेगी। और जिन लोगों के वैवाहिक जीवन में कुछ रुकावटें आ रही थीं, उनकी ये रुकावटें दूर होती हुई दिखाई देंगी। अब 26 सितंबर, 26 सितंबर चंद्र और राहु की युति वृषभ राशि में और आपके अष्टम भाव में, आपके अष्टम भाव में चंद्रमा है, अष्टम भाव में राहु है। तो देखिए राहु जो क्या करेंगे यहाँ चंद्रमा के साथ मिलकर आपके कुछ हालातों को बदलने की कोशिश कर सकते हैं।
हिम्मत और दिमाग से आप किसी भी तरह की बिगड़ी हुई स्थिति को संभालने में सफलता हासिल करेंगे। और कुछ जो अच्छे व्यवहार इंसान के अंदर होते हैं, उन अच्छे व्यवहार के कारण कुछ लोगों की मदद आपको मिलती है। कुछ रुके हुए काम पूरा करने के लिए या फिर कुछ आ, आपको घर परिवार से जुड़ी हुई कोई प्रॉब्लम चल रही थी, कोई परेशानी थी, तो उसको आप आज सॉल्व करते हुए दिखाई देंगे। कुछ खास काम निपटाने में आज आप सफल हो सकते हैं। ये छुट्टी का दिन है, इस दिन आप घर परिवार पर ज़्यादा ध्यान देंगे, घर परिवार से जुड़ी हुई चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करेंगे और संयम में रहेंगे। प्रेम संबंध आज के लिए अच्छा है। जीवन साथी के लिए आज का दिन बेहद अच्छा है। आज आप अपने परिवार के साथ कहीं बाहर जा सकते हैं और आपका जो व्यवहार है वो लोगों को बड़ा आकर्षित करने वाला होगा, बड़ा मेल मिलाप वाला व्यवहार होगा। आपके आसपास के लोग आपके इस तरह के व्यक्तित्व को देखकर काफ़ी प्रसन्न हो सकते हैं। ये छुट्टी का दिन है, बदलाव के योग भी हैं। अपनी दिनचर्या में बदलाव, अपने कार्य में बदलाव, ऐसे कुछ बदलाव आज आप देख सकते हैं। या फिर अगर आप दुकानदारी करते हैं तो आज अपनी दुकानदारी में किसी तरह का बदलाव कर सकते हैं। तो बदलाव का ये दिन है। कुछ अच्छी बुक्स पढ़ने का आज आपका मन रहेगा। साहित्य की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा। साहित्य से जुड़ी हुई चीज़ें आप पढ़ना चाहेंगे। कलात्मक चीज़ों की तरफ आप ज़्यादा सक्रिय रहेंगे। और जो शोध से जुड़े हुए लोग हैं, किसी तरह के शोध से जुड़े हुए हैं, पीएचडी कर रहे हैं या ऐसे ही किसी काम से जुड़े हैं, उनके लिए आज का दिन बड़ा मायने रखने वाला है, विशेष होने वाला है। तो आज के दिन को अगर कुछ ऐसे काम आपके सामने आते हैं तो पहले अपने काम पर ध्यान दें, बाद में आप बाकी के कार्य के बारे में सोच सकते हैं। अब ये जो है ये पितृपक्ष चल रहे हैं, इन दिनों में अगर आपके किसी परिजन का श्राद्ध है तो निश्चय ही आप पूरी श्रद्धा के साथ तर्पण करें, पिंडदान करें, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। प्रसन्न होंगे तो आपके जीवन की बहुत सी कठिनाइयाँ दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।